लॉक्डाउन में गाड़ी नहीं चलाने के कारण प्रखंड शेत्र के राजपूर पंचायत के वर्ड नमबर 10 के ब्लड कैंसर से पीडित 6 वर्षिये प्रिंस कुमार ने बीती देर रात दम तोड़ दिया मिली जानकारी के अनुसार प्रिंस कुमार का इलाज दो वर्षों से पटना के महवीर कैंसर संस्थान में चल रहा था लेकिन दो दिनों से अचानक तबियत बिगड गई जहां बच्चे के अभीभावक ने बीती संद्या इलाज कराने कल्यानपूर प्रात्मीक और बोले कि पांच हजार दो पटना भेज देंगे जहां इतना रुपए देने की सक्षम नहीं होने से पीडित बच्चे को लेकर अभीभावक अपने घर आ गये जहां देर रातरी बच्चे ने अपने दादा की गोद में दम तोड़ दिया इस संबंध में डॉक्टर मोहि से मोतिहारी छोड़ने के लिए बोला गया वहीं कुछ समय के बाद वे लोग अपने घर चले गए अभी भावक द्वारा लगाया गया आरोप गलत है प्रिश कुमार जो मारे पास तल आठ वच्टर चालीज मिनत के आया था वो हलका कुछार और जो है नाक से बीडिक की खायत बतारा था उसका ओलेटी महाविश के अंधर संसान में जाज चला था एक साथ से उसके अधर न मुझे बताया तो मैं राग इसको मैं पंदा आज जाना लेकर जाना लेकिन वह इप ने बताया है कि पटना के लिए एंवूलेंस के फांच सजाद पर ना है नहीं यहां से पुछी ने माई विया था वह प्राइवेट काई के लिए विकारा था कि आप उनको काई से उपाय करा ने एप और उसके वाहद ने पिसी से बार की वाहद ने क्या ना करें वहां से पटना के लिए नहीं पतना की मैं नहीं आपका क्या नाम हो दोक्टर मूहित मिश्वाद काल्यान को क्या हुआ है क्या हुआ है बोला जो बोलो क्या हुआ है कहा गया था कल्यानपूर किसे लिए गया थे बच्चा के इलाज करने को लेगा दोक्तर क्या बोले है यहां से नहीं पटना जाना पड़े गाया अच्छा अच्छे फिर अपने थान ही सब गाड़ी पूरी का कुछ तो बोल रहा है यहां से पांचर पर लाएगा प्राइबट लेका जाने के लिए माविर्केंचा लेगा उस्पितल गाड़ी कौन बुल रहा था है उसी के स्टाप कोई था अम्बुलेंस नहीं बेजाये लो नहीं ब पाचर पर लेगा फिर्ट फिर्ट कर दो फो कि अधुब जाढ़ी है उस्टाप जालएगा तो नहीं बुल नारे भी दा है अज़रकेंट कीए नहीं है यह नहीं कीछा यह